प्रगति और विकास का,
आस और विश्वास का,
जन जन के जीवन की खुशहाली का दर्पण,
जन जन के जीवन की खुशहाली का दर्पण,
ये है कृषि दर्शन।
ये है कृषि दर्शन।
जय किसान, जय राजस्थान, जय भारत। सभी किसान भाई और बहनों को दीपावली व भैया दूज की हार्दिक शुभकामनाएं। ये खुशी का त्यौहार किसान भाइयों हम बहुत अच्छी तरह मनाएं, बड़े प्रेम से मनाएं, यही शुभकामनाएं हैं कृषि दर्शन की। इसके साथ ही अपने खेती बाड़ी का काम है उसका भी, उसको भी ध्यान से करें। इसके लिए जरूरी है समय पे जानकारी, और समय पे जानकारी देने के लिए आपके साथ है आपका साथी कृषि दर्शन, जो सोमवार को यानी सप्ताह के पहले दिन आपको सप्ताह भर में खेती में क्या करना चाहिए, कौन सी बातों का विशेष ध्यान रखना चाहिए, ये तमाम जानकारियां दे देता है इस सप्ताह में किए जाने वाले कृषि कार्यों में। आज सप्ताह भर में हमें कृषि में क्या करें, कौन सी बातों का विशेष ध्यान रखें, ये तमाम जानकारियां देने के लिए आज हमारे साथ विशेषज्ञ हैं Dr. Omprakash Garhwal जी। आप एसोसिएट प्रोफेसर हैं राजस्थान कृषि अनुसंधान संस्थान दुर्गापुरा में, जिसको RARI के नाम से जाना जाता है। सबसे पहले तो गढ़वाल साहब आपका कृषि दर्शन में हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। इसके साथ ही गढ़वाल साहब हम जानना चाहेंगे कि चूंकि ये बुआई का समय चल रहा है, सर्दी की भी शुरुआत हो गई है, ऐसे में बीजे मसाले, राजस्थान के बीजे मसाले देश दुनिया में अपनी महक बनाते हैं और यहाँ के मसाले पूरी दुनिया में प्रसिद्ध है।
जी।
इनकी महक, इनकी सुगंध बनी रहे, इनकी गुणवत्ता बनी रहे और हमारे प्रदेश के जो बीजीय मसाले हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा पूरे दुनिया में फैले, निर्यात हो, किसानों की आमदनी बढ़े। इसके लिए इस सप्ताह में किसान भाइयों विशेष रूप से क्या कृषि कार्य करने चाहिए गढ़वाल जी?
हाँ, धन्यवाद शर्मा साहब। जैसा कि आपने बात करी मसाले फस, मसाले वाली फसलों की, तो मैं किसान भाइयों को एक बात कहना चाहूँगा कि हमारे प्रदेश में राजस्थान और गुजरात दो ऐसे प्रदेश हैं पूरे देश में जहाँ बीज या मसालों की खेती के लिए इनको जाना जाता है।
जी।
आप देखिए, चूँकि हमारे यहाँ का जो वातावरण है, यहाँ की जलवायु है, यहाँ की जो मिट्टी है, इसमें बीज या मसालों में विशेष रूप से जीरा, सौंफ, धनिया, मेथी, अजवाइन, सुआ के नाम से आता है, सिंधी सुआ जिसको बोलते हैं किसान भाई, इस प्रकार की जो फसलें हैं उनकी खेती हमारे यहाँ होती है।
जी। जी।
और आप देखिए जितने मसाले पूरे देश में होते हैं उन मसालों का जो बीज मसाले हैं उसका लगभग पचहत्तर से अस्सी प्रतिशत गुजरात और राजस्थान में होता है इनकी खेती का।
जी। जी।
और किसान की आमदनी भी इससे अच्छी होती है।
जी।
तो किसान भाई बहुत छोटी छोटी चीज़ें अगर समझते हैं और तकनीकी रूप से अगर वो समृद्ध होते हैं तो सौ प्रतिशत इनको अच्छे लाभ मिलने के चांस रहते हैं।
जी। जी, अगर गढ़वाल जी बात करें अगर जीरे की, तो जीरा एक ऐसी संवेदनशील फसल है कि इसको अगर समय पे कृषि क्रियाएं या समय पे पौध संरक्षण नहीं करें तो किसान को बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। लेकिन किसान को ऐसा नहीं हो, ये चाहता है कृषि दर्शन, और उसको पहले ये जानकारी दे दें कि क्या-क्या कृषि कार्य जीरे में करना चाहिए ताकि उसका उत्पादन अच्छा हो और किसी प्रकार का नुकसान नहीं हो।
हाँ देखिए, आपने कहा कि जीरे की जो खेती है, किसान भाइयों आपको ये सब विदित है कि जीरा बहुत ही, जिसको हम रिस्की फसल बोलते हैं, और इसके लिए तो हमारे राजस्थान में गीत ही बना हुआ कि जीरा जीवरा बैरी रे मत बाओ मार परण्या जीरा।
जी, लेकिन गढ़वाल साहब, कृषि दर्शन तो यह कहता है कि जीरा जीव को लहरी रे नित बाह परण्या जीरो।
इसका हाँ, मैं यही मैं यही बात कहना चाहता हूँ।
जी।
तो इस बात को आप कभी भी इसको नकारात्मक रूप में नहीं लें, क्योंकि ये बहुत पहले की कहावत थी।
जी।
अब इसमें जो तकनीकी ज्ञान आ गया, जो नई विधाएं इसके अंदर आई हैं, उसके माध्यम से किसान बहुत अच्छा मुनाफा लेकर के इसकी अच्छी उपज लेता है और उसको लाभ मिलता है।
जी।
तो इसमें दो तीन चार चीज़ें विशेष रूप से किसान भाई ध्यान रखें, क्योंकि इसमें एक तो व्याधि और कीट, इन दो का प्रकोप ज़्यादा होता है।
जी। जी। क्यों अभी बुआई का समय है, तो ऐसे में क्या बीजोपचार करना चाहिए, कौन सी किस्मों की बुआई करनी चाहिए, क्या ध्यान रखना चाहिए?
जी। हाँ शर्मा साहब, आपने जैसे पूछा है कि किसान भाइयों एक चीज़ विशेष ध्यान रखने वाली बात है कि इसमें मैंने आपको कहा कि पौध संरक्षण के अंदर बहुत सारी ऐसी व्याधि और कीट इसके प्रकोप की वजह से इसका नुकसान होता है। तो हमें क्या है कि जो आपने कहा कि बीज अच्छा मिले और बीज की किस्म अच्छी हो, अगर ये चीज़ अपन सही लेवल पर देख लेंगे तो बहुत सारे जो पौध संरक्षण उपाय करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी और हमारी फसल खराब नहीं होगी। तो किसान भाइयों, मैं आपसे विशेष आग्रह करना चाहूँगा कि जीरे में बहुत सारी किस्में हमारे यहाँ से निकली हुई हैं। हमारे राजस्थान की जोबनेर कृषि विश्वविद्यालय के द्वारा किसने किस्में निकली हुई हैं, उसमें राजस्थान जीरा उन्नीस है, राजस्थान जीरा दो सौ नौ है, राजस्थान जीरा तीन सौ पैंतालीस है, अच्छी किस्में हैं।
जी।
और गुजरात की जो किस्में हैं, जगुदान एक मसाला अनुसंधान केंद्र है गुजरात में, वहाँ से बहुत अच्छी किस्में निकली हुई हैं।
जी। हम्म, हम्म, जी। अच्छा, गुजरात जीरा चार छः ये, ये किस्में शायद गुजरात से निकली है।
हाँ, इसमें इसमें भी तीन चार जो अच्छी किस्में हैं, जैसे गुजरात जीरा एक है, गुजरात जीरा दो है, गुजरात जीरा तीन है और गुजरात जीरा चार, जिसको जी सी चार के नाम से भी किसान भाई जानते हैं।
जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी। जी।
तो किसान भाई आपको मैं कहना चाहूँगा कि जी सी चार जो किस्म है, ये किस्में जो उकटा रोग लगता है या व्याधि लगती है उसके प्रति काफ़ी मतलब प्रतिरोधक किस्म है और पैदावार भी अच्छी आती है।
जी।
तो आप जी सी चार वाली जो किस्म है उसको आप बुआई के लिए काम में लें।
जी, इसमें उकटा रोग नहीं लगता, मतलब जो उखड़ जाते हैं, मतलब ऐसा लगता है कि जैसे नीचे से जड़े।
हाँ हाँ, इसको इसको जैसे विल्ट के नाम से जानते हैं तो किसान भाई भी समझते हैं, तो इसमें काफ़ी हद तक ये बीमारी नहीं लगती।
जी जी जी। अच्छा, बीजोपचार करें तो किससे करें?
जी हाँ, देखो आपने बहुत अच्छी बात पूछी है किसान भाइयों। आपको बीजोपचार में विशेष ध्यान रखने वाली बात यह है कि इसमें आप जीरे की अगर बुआई करते हैं या दूसरी जो मसाले वाली फसल आप सौंफ की बुआई करते हैं तो जीर उपचार के लिए सबसे पहले आप ध्यान रखें कार्बनडाजिम नाम की दवा आती है, जिसको बाजार में बाविस्टिन के नाम से भी इसको जानते हैं कई किसान, उसकी डेढ़ से दो ग्राम मात्रा
जी। मतलब कार्बनडाजिम दवाई डेढ़ से दो ग्राम प्रति किलो के बीज से उपचार करना चाहिए।
हाँ।
जी।
उसके साथ में किसान भाई एक चीज़ और ज़रूर ध्यान रखें कि अगर डेढ़ ग्राम कार्बनडाजिम लेते हैं एक किलो बीज के लिए, उसके साथ चार ग्राम ट्राइकोडर्मा नामक जो मित्र फफूंदनाशी आता है तो उसको भी आप साथ में लगाएं तो डेढ़ ग्राम होगी कार्बनडाजिम और चार ग्राम हो गया उसके साथ ये ट्राइकोडर्मा जो फफूंद, हाँ जैविक फफूंदनाशी है, इन दोनों को प्रति किलो बीज के हिसाब से मिला करके और बुआई करें।
जी। जैविक फफूंद। जी जी। कई बार क्या होता है कि जीरा को किसान भाई क्या है कि बहुत सघन बो देते हैं, जिससे कि उसको हवा पानी और अच्छी तरह नहीं लग पाता, जिसके कारण से उसकी जो जीरे की गुणवत्ता है, आकार है, वो कम पड़ जाता है और वो बाजार मूल्य किसान को अच्छा नहीं मिलता। तो क्या लाइन से लाइन की दूरी रखनी चाहिए, क्या पौधे से पौधे की दूरी रखनी चाहिए, क्या विशेष ध्यान रखे बुआई करते समय?
हाँ देखिए, इसमें किसान भाइयों की जीरे की जब बुआई करते हैं तो इसमें जो पौधे से पौधे और कतार से कतार की दूरी है, इसमें ध्यान रखने वाली बात है, क्योंकि हमारे अभी परंपरागत रूप से लोग जिस तरीके से खेती करते हैं कि ब्रॉडकास्ट करते हैं, उसको बीज को ऐसे खेत में डाल देते और उससे बुआई करते, तो उससे क्या होता है कि निराई गुड़ाई करने के दौरान या जितने भी सस्य क्रियाएं होती हैं उन्हें बहुत दिक्कत आती है और पैदावार भी कम होती थी।
जी। जी।
तो आजकल ऐसी मतलब मशीनरी भी आ गई है कि आप 25 से 30 सेंटीमीटर का कतार से कतार दूरी रखते हुए और 10 सेंटीमीटर का पौधे से पौधे के बीच में दूरी रखते हुए आज मशीन से जो बुआई करते हैं, जो हाँ लाइन से उसकी बुआई करें।
लाइन में मतलब बुआई करें। जी
और एक ज़रूर ध्यान रखें किसान भाइयों की बुआई जीरे की कभी भी एक से डेढ़ सेंटीमीटर गहराई में नहीं करें, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि अगर ज़्यादा
जी। कई बार कहते हैं किसान बीज उगा नहीं साहब, तो ये भी एक कारण है इसमें होगा।
हाँ ये समझ
गढ़वाल जी क्या?
क्योंकि आप देखिए कि जीरे की जो खेती करने वाले किसान भाई जानते हैं कि इसकी इसका अंकुरण जब होता है तो तकरीबन इसमें पंद्रह सत्रह दिन का समय लग जाता है।
जी। जी।
अगर आपने दो सेंटीमीटर तीन सेंटीमीटर गहराई में अगर इसकी बुआई कर दी तो कभी कभी तो जनरेशन होता ही नहीं है।
जी।
इसलिए किसान भाई जरूर ध्यान रखें कि बुआई करते समय इसकी गहराई, बीज की गहराई एक से डेढ़ सेंटीमीटर से ज़्यादा नहीं हो।
जी।
और इसको बुआई करने के बाद में जहाँ पर थोड़ी ज़मीन हल्की कॉम्पैक्ट जिसको बोलते हैं, क्ले टाइप की ज़मीन है, तो किसान भाई सात दिन बाद में हल्का पानी पिलाएं।
जी। जी। जी।
वो एक तरह से पानी पिलाना नहीं होता, उसका काम होता है कि उस पर पपड़ी नहीं आए और बीज का अंकुरण अच्छा हो जाए, क्योंकि इसको उगने में लगभग पंद्रह दिन का समय लगता है।
जी। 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 गढ़वाल साहब, हमारा हाड़ौती धनिए के लिए बहुत प्रसिद्ध है, चाहे बारां जिला ले लो, चाहे कोटा ले लो, चाहे झालावाड़ ले लो।
जी।
धनिए का भी ये बुआई का समय है। धनिए में कौन सी किस्मों की किसान भाई बुआई करे? और कई बार क्या है धनिए में जिसको तने में गांठ सी हो जाती है और उसके कारण से बहुत बड़ा नुकसान होता है, तो ऐसी कौन सी किस्म है जो जिसमें यह समस्या नहीं होती है, तो किसान भाइयों को बताएं।
हाँ देखिए साहब, आपने जो शर्मा साहब सवाल पूछा, धनिया के अंदर किसान भाइयों बहुत सारी किस्में धनिया की भी विकसित की गई है। धनिए में सबसे पहली बात तो ये है कि जब भी आप बुआई करें किसान भाई तो बीज हमेशा साबुत नहीं काम में लें, क्योंकि उसको तोड़ना पड़ता है। अगर उसके दो टुकड़े होंगे तब जाकर के उसका अंकुरण अच्छा होगा। और दूसरी बात जो अभी हमने चर्चा करी है कि आप बीज का उपचार जीरे में करेंगे, वैसा का वैसा उपचार इस तरीके से आप इसमें करेंगे।
जी।
और किस्मों की जहाँ तक बात है, राजस्थान धनिया इकतालीस नंबर है, राजस्थान धनिया बीस नंबर है, और इसके अलावा अजमेर धनिया एक नंबर है, अजमेर धनिया दो नंबर है।
जी। जी। जी।
तो अच्छी अच्छी किस्में बहुत हैं और इसमें तकरीबन बारह से पंद्रह किलो तक का बीज एक हेक्टेयर के लिए पर्याप्त होता है।
जी।
और धनिया की खेती किसान भाई करते हैं तो रेनफेड जो अपन बारानी या कम सिंचित वाले क्षेत्र में करते हैं तब भी इसकी खेती की जा सकती है।
जी।
उसके लिए थोड़ा सा बीज अपन थोड़ा बढ़ा सकते हैं। बाकी एक ज़रूर ध्यान रखने वाली बात है कि दो सेंटीमीटर तक की गहराई धनिया के लिए हो सकती है, पर बीज हमेशा टुकड़े के अंदर बुआई की जाए।
जी। जी।
अगर साबुत बुआई करेंगे तो उसका जर्मिनेशन अंकुरण अच्छा नहीं होगा।
जी। राजस्थान में बीज एवं मसाला अनुसंधान केंद्र तबीजी में कार्यरत है, तो किसान भाइयों को क्या बीज एवं मसाला अनुसंधान केंद्र से क्या चीजें जानकारी मिल सकती है, क्या तकनीकी मिल सकती है, क्या बीज मिल सकता है, उसके बारे में भी हमारे किसान भाइयों को बताइए।
जी। हाँ देखिए किसान भाइयों, अपने राजस्थान में राष्ट्रीय बीज मसाला अनुसंधान केंद्र के नाम से तबीज अजमेर में भारत सरकार का आईसीआर का बड़ा संस्थान है और उसमें किसानों को प्रशिक्षण भी दिए जाते हैं और किसानों को इस पर जो अपने मुख्य बीज मसाले फसल हैं जैसे जीरा है, धनिया है, सौंफ है, मेथी है, इन फसलों के बारे में वहाँ काफ़ी काफ़ी सारे प्रदर्शन लगाए जाते हैं।
जी।
किसानों को जोड़ करके वो कुछ बीज भी देते हैं। तो जो आसपास के किसान हैं, कभी भी ऐसा कोई आपका मतलब मानस बनता है तो आप वहाँ आकर के भ्रमण करें।
जी।
आप वहाँ उनके जो प्रयोग लगा रखे हैं, उन्होंने प्रदर्शन लगा रखे हैं, उनको देख करके भी आप काफ़ी सारी चीज़ें सीख सकते हैं और तकनीकी रूप से आप अपने आप को बहुत मजबूत बना सकते हैं।
जी। जी। देखिए, सौंफ ऐसी फसल है कि जिसको कच्ची भी खाई जाती है और मसाले के रूप में भी खाई जाती है।
जी।
तो क्या इसमें कोई ऐसी किस्में होती है या कोई कटाई का समय ऐसा होता है ताकि चबाने वाली सौंफ तैयार होती है या मसाले वाली होती है, क्या आप किसान भाइयों को बताना चाहें?
हाँ शर्मा साहब, देखिए कि ये सौंफ की जो खेती है ये भी अपने राजस्थान में काफ़ी मतलब बढ़ती जा रही है इसका एरिया। और किसान भाइयों, सौंफ के बारे में जब बात कर रहे हैं तो एक बात विशेष ध्यान रखने वाली है कि अगर बारिश कम हो रही है और जिन किसानों के पास लिमिटेड पानी है तो उन किसानों के यहाँ भी सौंफ की खेती की जा सकती है।
जी।
अब चूंकि आपने बात पूछी है कि इसको कब किसान काटे और कब उसकी मतलब वैरायटी को अच्छी तरीके से वो अच्छा मुनाफे में ले,
बिल्कुल, गहाई करे, कैसे सुखाए उसको, ये सब चीजें।
तो मैं थोड़ा सा इसमें पहले आपको ये आग्रह करना चाहूँगा किसान भाइयों से कि सौंफ की अगर बुआई करनी है तो उसके लिए भी कुछ अच्छी किस्में हैं।
जी। जी।
आप व्यापारिक स्तर पर अगर खेती करते हैं बड़े चौड़े क्षेत्र में तो उसके लिए राजस्थान सौंफ 101 नंबर है, राजस्थान सौंफ 125 नंबर है और राजस्थान सौंफ 143 नंबर है, राजस्थान सौंफ 178 नंबर है।
जी। जी।
इसके अलावा ये अजमेर सौंफ एक नंबर है, अजमेर सौंफ दो नंबर है।
जी।
चूँकि पहले क्या था कि इसकी फसल को तकरीबन पाँच से छः महीने का टाइम लगता था तैयार होने में, परंतु आजकल क्या है कि ऐसी जो किस्में हैं इनमें 135 से 40 दिन के टोटल अवधि के अंदर ही तैयार हो जाती है।
जी। जी। जी।
आपने बात पूछी है कि साहब इसमें जैसे लखनवी सौंफ आती है, अगर अपन उसको चबाने के लिए काम में लेते हैं तो वो वाली किस्म में थोड़ा सा उसको पहले उसकी कटाई की जाती है और उसको छाया में सुखाया जाता है, जिससे कि वो ख़राब भी नहीं हो और उसका स्वाद भी वैसा वैसा बना रहे।
जी। जी।
अगर दाने के लिए अपने को लेनी होती है तो फिर उसको क्या करते हैं कि जब पूरी पक जाती है, इसमें छतरी बनती है, अम्बेल बनता है, तो उसमें जब पूरा अम्बेल पक जाता है तो उस समय उसको काटते हैं।
जी।
तकरीबन 135-40 दिन का जो टाइम होता है लगभग उस किस्म के हिसाब से, तो उसी हिसाब से इसकी हार्वेस्टिंग करते हैं।
जी।
और किसान भाई ध्यान रखें कि जब इसकी कटाई की जाती है तो बहुत ज़्यादा धूप नहीं हो, आप सुबह शाम के समय निकालें उसको, और नहीं तो क्या होगा कि उसमें कभी कभी क्या बीज नीचे गिरने के भी नुकसान हो सकते हैं।
जी। गढ़वाल साहब, हमारे बीजीय मसाले आजकल आयुर्वेद के रूप में भी, दवाइयों के रूप में भी बड़ी प्रसिद्धि पा रहे हैं।
जी।
राजस्थान में अजवाइन की खेती भी होती है, चित्तौड़ और प्रतापगढ़, बांसवाड़ा उस क्षेत्र में अजवाइन की खेती करने वाले किसान भाई क्या विशेष ध्यान रखें?
जी। हाँ देखिए किसान भाइयों, अजवाइन की खेती, क्योंकि अजवाइन अजवाइन है चाहे मेथी है, सौंफ है, सारे सारे जो बीज मसाले हैं इनका बहुत ही इम्पोर्टेंस है, चाहे आयुर्वेद के लिहाज से देखें, स्वास्थ्य के हिसाब से देखें, या और इनके कॉमर्शियल लेवल पर अपन इनसे आउटपुट लेते हैं, जो प्रोडक्शन लेते हैं उससे देखें, तो अजमा इसमें अजवाइन की जो खेती है उसमें किसान भाई एक तो सबसे पहले वही बात करेंगे कि बीज का अच्छा चयन करें, और बीज के लिए अजमेर अजवाइन एक और अजमेर अजवाइन दो, ये दो बहुत अच्छी किस्में निकाली है अपने जो बीज मसाला अनुसंधान संस्थान है अजमेर में, तो उन्होंने ये अच्छी वैरायटी निकाली है।
जी। जी। जी।
तो किसान भाई एक तो अच्छा बीज वहाँ से लें और बीज को उपचार करें।
जी।
उपचार करने के लिए वही अपन जो पहले चर्चा कर चुके, कार्बन डाइजिम और ट्राइकोडर्मा, जो इन दोनों को आप, हाँ मित्र फफूंदनाशी है, उसको काम में लेते हुए इसका उपचार करें।
जी मित्र फफूंद। हम्म,
और बुआई का समय अभी इस समय ही है, आप ये रबी की फसलें होती हैं इसलिए बुआई आप कर सकते हैं, और लाइन में अगर बुआई करेंगे तो इसका ज़्यादा अच्छा प्रोडक्शन मिलता है किसान भाई को।
जी। गढ़वाल जी, हमारे किसानों को जहर रसायनों का प्रयोग नहीं करना पड़े, क्योंकि ये बीजीय मसाले एक तरह से जीवनदायक भी होते हैं, दवा के रूप में भी काम आते हैं।
जी।
तो ये जीवनदायक जो है मसाले, वो जीवनदायक ही बने रहे हैं। किसी प्रकार का कीटनाशी, किसी प्रकार का फफूंदनाशी का जहर उनमें अवशेष नहीं पाया जाए, इसके लिए किसान भाइयों को क्या, कौन से कीटनाशकों का प्रयोग करना चाहिए और क्या ध्यान रखना चाहिए?
जी देखिए, इसमें आपने पूछा किसान भाइयों की अपन अधिकाधिक जैविक खेती की तरफ अपने आप को डाइवर्ट करें, जिससे कि ये मसाले हमारे लिए, हमारे स्वास्थ्य के लिए ज़्यादा अच्छे हों। इसमें दो तीन चीज़ें ध्यान रखने वाली बातें हैं। पहला तो जैसे हम बात कर चुके हैं जीरे की खेती की बात कर रहे हैं, अभी सौंफ की बात कर रहे हैं, क्योंकि बहुत सारी जो बीमारी है या बहुत सारे जो कीट हैं उनका प्रकोप वातावरण के हिसाब से होता है। बीमारी की जहाँ तक बात करते हैं, बीमारी या तो ज़मीन से आएगी या हवा से आएगी या बीज से आएगी।
जी।
और जीरे जैसी फसल में सबसे ज़्यादा बीमारी आती है ज़मीन से।
जी।
तो किसान भाई बाद में क्या है कि अपन बहुत सारा अंधाधुंध कीटनाशी का प्रयोग करते हैं, उससे हमारा स्वास्थ्य खराब होता है, हमारी
अच्छा, उसका फायदा भी नहीं मिल पाता।
हाँ ज़मीन का भी स्वास्थ्य अच्छा नहीं रहता।
जी। तो आपका कहने का मतलब क्या सस्ता सरल उपाय बीजोपचार है?
हाँ इसमें जी, बीजोपचार के अलावा मैं आपको एक बात कहना चाहूँ किसान भाइयों कि अगर जीरे की आप खेती करते हैं तो अभी जैसे हमारा जो सरसों होती है, सरसों का जो चारा होता है, उस चारे को आप लोग बाग या तो जलाते हैं या उसको आप कहीं ना कहीं बेचते हैं।
जी।
तो मेरा विशेष आग्रह आपसे यही रहेगा कि आप सरसों का जो चारा है, जिसको कुट्टी बोलते हैं, जिसको कई जगह लोग तूड़ी बोलते हैं, तो उस तूड़ी और चारे को आप जिस खेत में आपको जीरे की बुआई करनी है उस खेत में तकरीबन एक महीने, डेढ़ महीने, दो महीने पहले आप डाल करके और अपने खेत में प्लाऊ चलाएं। अब पंद्रह पच्चीस दिन, बीस दिन या एक महीने दौरान उसको रखेंगे, उसके दौरान क्या होगा कि उसमें वो सारा खाद का भी काम करेगा और बहुत सारे जो कीटाणु जीवाणु जो अंदर ज़मीन में है उनका वो नियंत्रण कर देगा। इसलिए आप विशेष बात इसको माने कि जीरे की खेती करने वाले किसान भाई, सरसों की जो तूड़ी और चारा है उसको आप बुआई से डेढ़ महीने दो महीने पहले खेत में मिला करके प्लाउ डाउन कर दें।
जी, मसालों की बात चल रही है तो हमारे लहसुन और प्याज भी प्रदेश में बहुत महत्वपूर्ण स्थान रखता है।
जी।
तो जो प्याज बोने वाले, जो लहसुन बोने वाले किसान हैं, उनको क्या करना चाहिए इस सप्ताह?
देखिए, इसमें आपको बताएं शर्मा साहब, किसान भाई वैसे लहसुन की और प्याज की खेती करने वाले, क्योंकि ये मसालों के साथ साथ सब्जी का भी एक तरह से रूप है।
जी।
तो लहसुन की खेती करने के लिए किसान भाई अभी इस समय उचित समय आ गया कि उसकी मतलब कली का जो क्लोव बोलते हैं जिसको, उसको लगाएं और उसमें तकरीबन पाँच क्विंटल प्रति हेक्टेयर के हिसाब से बीज की आवश्यकता होती है।
कली का जी। जी।
तो उसको आप अच्छी क्वालिटी का बीज लेकर के किसान भाई लगाएं, जिससे कि पैदावार में कोई दिक्कत नहीं आए और अच्छा उसको मुनाफा मिले।
जी, क्या प्याज की पौध इस समय किसान भाई कर सकते हैं?
हाँ देखिए किसान भाई, आप चूँकि हमारे यहाँ जो रबी में जिसकी ट्रांसप्लांटिंग करते हैं, पौधरोपण करते हैं, तो एक बहुत ही सामान्य सी बात है कि बाद में अपन क्या है कि जैसे अपन बात कर रहे हैं कि अपन अधिकाधिक जैविक खेती की बात करें या कम से कम केमिकल का प्रयोग करें, तो उस दृष्टिकोण को ध्यान में रखते हुए किसान भाइयों मैं आपसे एक बात कहना चाहूँगा कि प्याज की जब भी आपको खेती करनी है, पौध तैयार करनी है, तो पौध का समय पचपन से साठ दिन से ज़्यादा नहीं होना चाहिए।
जी। जी। जी।
अक्सर किसान भाई क्या करते हैं कि पौध लगा दी और उसको दो महीने, ढाई महीने, तीन महीने तक क्या उसको खेत में नहीं लगाते, मतलब उसका रोपण नहीं करते।
जी। जी।
ऐसे उससे सबसे बड़ा नुकसान है कि उसमें जो मतलब इसको बोल्टिंग बोलते हैं हम,
जी, उससे क्या नुकसान होता है? मतलब कंद पड़ेगा नहीं, छोटा पड़ जाएगा और ऊपर बीज निकल आएगा।
उसका कंद का साइज छोटा रह जाएगा और उसमें ऊपर बीज निकल जाएगा। उससे क्या है, उसकी गुणवत्ता खत्म हो जाएगी जब प्याज करते हैं तो उसमें कोई दवाई नहीं, कोई इलाज नहीं, पर किसान थोड़ा सा जागरूक इस बात से हो जाए कि आप जब भी प्याज की पौध तैयार करते हैं तो अच्छी किस्म का आपने बीज लिया, उसको लगाने के तकरीबन पचास दिन पचपन दिन बाद में खेत में उसका रोपण करें।
जी। जी।
और खेत में रोपण करेंगे तो उससे क्या है कि वो समस्या जो बोल्टिंग की होती है वो समस्या नहीं आएगी।
जी, तो किसान भाइयों देखा आपने, प्याज की पौध को 50-55 दिन के बाद में खेत में रोपना नहीं चाहिए, नहीं तो उसकी क्या है कि गांठें बन जाती है, ऊपर बीज आ जाता है और प्याज नहीं बनता, ये कह रहे हैं ओपी गढ़वाल जी। गढ़वाल साहब, चूंकि प्याज की बात हो गई, अब सब्जी, आप तो चूंकि उद्यान के विशेषज्ञ हो और इस समय सर्दियों में सब्जियां बहुत किसान भाई बोते हैं, पर्याप्त है, पत्तेदार सब्जी हो, चाहे गोभी वर्गीय सब्जी हो, चाहे तमाम सब्जियां हो, इस समय खूब सब्जियां होती है।
जी।
लेकिन सब्जियों में वही बार बार मैं आपसे निवेदन करूंगा कि किसी प्रकार का कीटनाशक का जहर किसान से लेकर हमारे उपभोक्ता की थाली तक नहीं पहुंचे, उसके लिए क्या विशेष किसान भाइयों को सलाह देंगे आप?
हाँ देखिए किसान भाइयों, जो बात कर रहे हैं कि अधिकाधिक अपन अच्छी वाली सब्जी पैदा करके उसको खाएं या उसको दूसरे लोगों को खिलाएं, उसके लिए आजकल ऐसे जैविक कीटनाशी भी काफ़ी बाज़ार में उपलब्ध हैं जिसमें किसी प्रकार के रसायन की कोई मिलावट नहीं है। आप जैसे नीम के द्वारा जो बने हुए काफ़ी सारे प्रोडक्ट हैं, नीम बेस्ड प्रोडक्ट जिसको बोलते हैं हम, उसको काम में ले सकते हैं किसान भाई।
जी।
इसके अलावा दूसरे जैसे फसलों के लिए ऐसे टेक्निक्स को वो काम में लें, जैसे हम गर्मी के अंदर जुताई की बात करते हैं, वैसे सोल का सोलराइजेशन बोलते हैं कि गर्मी के अंदर क्या है, खेत को अपन तपा के तैयार रखें, का बहुत सारे कीट और व्याधि उससे नियंत्रित हो जाएगी।
जी। जी।
उसके अलावा जब अक्सर किसान भाई क्या करते हैं कि सब्जी के अंदर खरपतवार ज़्यादा हो गया तो उसका भी नियंत्रण नहीं करते और उसके लिए क्या करते हैं कि बाजार से दवा ला करके, रसायन ला करके उसमें छिड़काव करते हैं, तो उससे भी उसका नेगेटिव इफेक्ट आता है।
जी।
तो किसान भाई कोशिश करें कि उसमें निराई गुड़ाई एक के बजाय दो बार करें, तीन बार करें, तो उससे
मतलब साफ सुथरी खेती करनी चाहिए, कहीं कोई खरपतवार उसमें नहीं होनी चाहिए, ताकि क्योंकि कीड़े बीमारियों को आश्रय देने वाले खरपतवार होते हैं, तो ये खरपतवारों का किसान भाइयों समय समय पर निराई गुड़ाई करके साफ सुथरी खेती जरूर करें।
जी।
लेकिन गढ़वाल साहब, हमारा किसान का पैसा बाजार में नहीं जाए, और किसान अपने स्तर पे ही जैविक कीटनाशक बना सके, चाहे नीम आधारित हो, चाहे कोई आंकड़ा धतूरा आधारित हो, चाहे और किसी प्रकार का कीटनाशक हो, उसके लिए आप क्या करना चाहेंगे किसान भाई?
जी। जी जी। हाँ देखिए किसान भाइयों, आपने बहुत अच्छा सवाल पूछा है कि आप अपने खुद के लेवल पर भी कुछ ऐसे, मतलब जिसको हम बोलते हैं I T के, इंडिजिनस टेक्नोलॉजी नॉलेज, कि किसान भाई कुछ अपने खुद के ज्ञान के आधार पर कुछ चीज़ें ऐसी बना सकते हैं जिसमें रसायन का कोई मिलावट नहीं होती। उसके लिए आप आपके घर के आसपास में खेत में अगर कहीं आंकड़ा है या कुछ धतूरा है या और कुछ इस टाइप की चीज़ें हैं, नीम है, नीम की निमोली पत्ती, इवन कई लोग क्या करते हैं तंबाकू की पत्ती उसमें डाल देते हैं।
जी।
ऐसे इन सबको मिश्रित करके कूट पीट करके अगर आप कहीं किसी बड़े पात्र में, बर्तन में, ड्रम में डालते हैं, इवन छाछ है, अगर अपने पास घर में जैसे किसान भाई के यहाँ छाछ बच जाती है तो आप उसको, हाँ, इन सबको अगर आप इकट्ठा करके किसी बड़े ड्रम में डाल देंगे और तकरीबन पचास साठ लीटर पानी उसमें मिला देंगे तो एक सवा डेढ़ महीने बाद में ये सारा गल करके इस तरीके से वो जैविक एक तरह से उसका कीटनाशी का प्रयोग के करने के लिए काम में आ सकता है।
जी। जी। बीमारी में बहुत काम आते है बूंद वाले। हम्म। जी। अच्छा गढ़वाल साहब, हमारा ये मत है हमारे किसान भाइयों का कि जो जैविक कीटनाशी है, चाहे नीम आधारित हो चाहे धतूरा आधारित हो, अगर इनको सब्जियों पर इन पे 10-15 दिन के अंतराल पे छिड़कते रहे, यानी बचाव के उपाय, तो कोई रोग बीमारी नहीं लगेगी, ऐसा ऐसा मानना है।
जी।
क्या ये सत्य है? क्या बचाव जीव जैविक कीटनाशी ज़्यादा अच्छे करते हैं नियंत्रण की बजाय?
बिल्कुल आपने सही बात कही है कि चूंकि अगर इसको अपन इन सब चीज़ों को जो अपन ने घर में तैयार कर ली है, क्योंकि ये सब जैविक चीज़ें हैं और ये पौधों के जो भाग हैं उनके द्वारा तैयार करके अपन ने बनाए, इसमें किसी प्रकार का रसायन नहीं है।
जी।
तो अगर इनको नियमित अंतराल पर आप छिड़काव करते हैं या प्रयोग में लेते हैं तो काफ़ी सारी चीज़ें मतलब इसमें वैसे ही नियंत्रण हो जाएगा बीमारियों का और कीटों का, तो अपने को किसी प्रकार के रासायनिक कीटनाशी का प्रयोग नहीं करना पड़ेगा।
जी। फलों में देखें तो आंवला राजस्थान का मुख्य फल है और आंवले की इस समय बाजार मूल्य भी अच्छा मिल रहा है, लेकिन किसान किस प्रकार से तोड़े, किस प्रकार से उसको बाजार में ले जाए ताकि उसकी गुणवत्ता बनी रहे और उसको बाजार मूल्य अच्छा मिले?
जी। हाँ देखिए किसान भाइयों, आपने जैसे पूछा कि आंवला है चाहे दूसरी कोई दूस कोई हाँ, अमरूद है, तो किसान भाई क्या करते हैं कि सीधा जैसे आपने तोड़ा, तोड़ने के बाद में उसको या तो सही ढंग से ट्रांसपोर्टेशन नहीं कर पाते और न उसकी ग्रेडिंग करते हैं।
अमरूद है। जी। जी।
ग्रेडिंग का मतलब होता है श्रेणीकरण, कि उसमें क्या थोड़ा सा ध्यान रखने वाली बात है, अगर अगर थोड़ा छोटा है साइज में या मान लीजिए उसमें कुछ किसी प्रकार का चोट लग गई।
जी। मतलब कुल मिला के किसानों को बाजार की ओर भी नज़र रखनी पड़ेगी, बाजार में कैसे मूल्य ज़्यादा मिले ये भी ध्यान रखना पड़ेगा।
जी।
तो किसान भाइयों, उत्पादन करना ही पर्याप्त नहीं है, उस उत्पादन को किस प्रकार से बाजार तक ले जाया जाए, किस प्रकार उपभोक्ता तक पहुंचाया जाए ताकि बाजार मूल्य अच्छा मिले, ये कह रहे हैं ओपी गढ़वाल जी।
किसान भाइयों, यह कार्यक्रम आपका अपना कार्यक्रम है। इस कार्यक्रम में आप क्या देखना चाहते हैं, क्या जानना चाहते हैं, इसके लिए लिखे हमें पत्र। इसके लिए नोट कीजिए हमारा पता। हमारा पता है कार्यक्रम krishi darshan, DD RAJASTHAN, दूरदर्शन केंद्र, झालाना डोंगरी, जयपुर। किसान भाइयों, फिर मिलेंगे इसी वादे के साथ। इजाजत दीजिए। जय किसान, जय राजस्थान, जय भारत।